नमस्कार, lead india के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक marriage certificate को आप कैसे आइडेंटिफाई करें कि वो प्रॉपर है कि नहीं, लीगल है कि नहीं, कहीं वो इनवैलिड तो नहीं है, अवैध सर्टिफिकेट तो नहीं है। तो मैं आपको चार पॉइंट इस वीडियो में बताऊंगा और इस वीडियो के माध्यम से आप जान पाएंगे कि किसी भी marriage certificate को जांचने के लिए आपको क्या-क्या करना जरूरी है। सबसे पहली बात, बहुत पढ़े लिखे और बहुत समझदार लोगों को भी यह पॉइंट समझ में नहीं आता जो सबसे पहले मैं बताने जा रहा हूं, वो है प्रॉपर ज्यूरिसडिक्शन। प्रॉपर ज्यूरिसडिक्शन के अंदर ही आपका marriage certificate इशू हुआ होना चाहिए। अगर प्रॉपर ज्यूरिसडिक्शन में नहीं इशू हुआ है तो आप समझ लीजिए कि आपका marriage certificate वैलिड नहीं है। अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये है कि आपकी शादी, देखिए ज्यूरिसडिक्शन तीन तरीके से क्रिएट होता है। पहला ज्यूरिसडिक्शन क्रिएट कर होने का है कि भाई जहां पर लड़की रहती हो वहां पे आप मैरिज कर सकते हैं और मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जहां पर आप रहते हो वहां पे मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, या जहां पर शादी हुई हो वहां पर भी आप मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। मतलब जिस एरिया में शादी हुई है उस एरिया के कोर्ट में आप मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो अगर उस एरिया के कोर्ट में करा रहे हैं तो प्रॉपर ज्यूरिसडिक्शन में हुई है और फिर उसको वैलिड माना जाता है। अब आमतौर से आप देखते होंगे कि कोई राजस्थान का रहने वाला है, कोई कहीं का रहने वाला है, वो आया नहीं, पहले से मान लीजिए उसने मैरिज परफॉर्म कर रखा है ऑलरेडी और उसका शादी किसी दूसरे स्टेट में जाकर के कोर्ट के माध्यम से रजिस्टर्ड हो गया, तो वो क्या करते हैं कि प्लेस ऑफ मैरिज के अंदर चेंजेस कर देते हैं और प्लेस ऑफ मैरिज के अंदर चेंज करके फिर आपके मैरिज को रजिस्टर्ड कराते हैं। अब प्लेस ऑफ मैरिज कुछ भी फेक डाल दिया कि शादी यहाँ पे हुई थी, फेक इनविटेशन कार्ड बना दिया और मैरिज को रजिस्टर्ड करा दिया। लेकिन कभी भी अगर आप एक लीगल प्रोसीजर से जाएंगे और आपके डॉक्यूमेंट की जांच अगर होने लगे तो यह बात साफ पता चल जाएगा कि आपकी शादी उस प्लेस पे हुई नहीं थी जिससे समस्या आ सकता है। तो इसलिए ये एक तरीका है कि जब भी आप मैरिज को रजिस्टर्ड कराने जा रहे हैं कोर्ट से, तो इस बात का ध्यान रखें कि प्लेस ऑफ मैरिज आपका वही होना चाहिए जिस जगह पे आपकी शादी हुई है, वो चेंज नहीं होना चाहिए। अगर चेंज नहीं हुआ है और मैरिज रजिस्टर्ड हो गया तो इसका मतलब सब सही है। अब आता है दूसरा पॉइंट, वो है only ritual marriage certificate. Only ritual marriage certificate का मतलब ये है कि चाहे आपने निकाह कर लिया या आर्य समाज से शादी कर लिया, गुरुद्वारे से शादी कर लिया, हिंदू टेम्पल से शादी कर लिया, या फिर आपने किसी भी तरीके से आपने शादी क्यों नहीं किया, उस शादी को आपने कोर्ट में या किसी वैलिड अथॉरिटी, गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ के साथ में अगर आपने उसको रजिस्टर्ड नहीं कराया है तो जो केवल रिचुअल्स परफॉर्म करने का सर्टिफिकेट आपको मिलता है, इसको सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने कई बार इनवैलिड घोषित किया है। हाल ही के दिनों में आर्य समाज के सर्टिफिकेट को इनवैलिड घोषित किया गया था। इसके बारे में वीडियो भी बनाया है कि आर्य समाज का सर्टिफिकेट किसी के बालिग हो जाने की कोई गारंटी नहीं है, उसने शादी कर लिया या उस सर्टिफिकेट के बेसिस पे कोई आपको विशेष कुछ आ, आ, मिल जाता अधिकार, ऐसा नहीं है। तो केवल रिचुअल परफॉर्म कराने का सर्टिफिकेट अगर आपके पास है और वो मामला कोर्ट में चला जाए या एम्बेसी से या फिर किसी गवर्नमेंट ऑफिस से आपको किसी भी प्रकार की मदद चाहिए होगी, तो आपको केवल रिचुअल परफॉर्म कराने वाले सर्टिफिकेट से आपका काम नहीं चलेगा। तो ये ध्यान आपको रखना है कि ओनली रिचुअल परफॉर्म करने वाला सर्टिफिकेट की जगह आप कोर्ट में मैरिज को रजिस्टर्ड करा करके प्रॉपर सर्टिफिकेट लें, तभी आपकी शादी पूरी तरह से वैलिड होगी। जो तीसरा पॉइंट है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि marriage registration in proper court. अब क्या होता है प्रॉपर कोर्ट, क्या होता है? कई लोग ऐसा बोलते हैं जब आपकी मैरिज हो रही होती है तो आपको तो पता नहीं है कि आपके मैरिज का रजिस्ट्रेशन कहाँ होता है। नॉर्मली हमारे पूरे देश में अगर मैं बात कहूँ कि मैरिज का रजिस्ट्रेशन कहाँ होता है, तो देखिए कई स्टेट के अंदर मैरिज ऑफिसर अपॉइंट किए गए हैं, वो मैरिज का रजिस्ट्रेशन करते हैं। कई जगह पे एसडीएम के पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, कई जगह नगर निगम के माध्यम से होता है। तो ये लोग कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है। अगर कोई भी गवर्नमेंट ऑफिस के अंदर आपका मैरिज का रजिस्ट्रेशन हो रहा है तो वो प्रॉपर गवर्नमेंट ऑफिस होगा, ऐसा माना जा सकता है, बशर्ते कि वो ऑनलाइन अवेलेबल हो, आप उसको चेक कर सकें, वेरीफाई कर सकें, तो उस पर डाउट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, कई लोग ऐसा भी कहते हैं कि आपका शादी हम हाई कोर्ट से करवा देंगे, सुप्रीम कोर्ट से करवा देंगे। अगर ऐसा कोई बोल रहा है तो high court, supreme court, district court, इन जगहों पे शादी का रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, ना ही शादी से जुड़ा हुआ कोई काम कराया जाता है, मतलब लाइक मैरिज रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और लास्ट पॉइंट है ओनली प्रोटेक्शन ऑर्डर। मैरिज होती है और मैरिज के बाद से हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन ऑर्डर दिला दिया जाता है। कई लोगों को ये पता नहीं होता है। क्या होता है, आप गए किसी वकील साहब से बात किया आपने, बात करने के बाद से उन्होंने आपकी मैरिज रिचुअल्स के हिसाब से करा दिया और फिर मैरिज का रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए था, उसको कराने के बजाय उन्होंने हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन ऑर्डर दिला दिया। ऐसा ज़्यादातर हमने देखा है कि चंडीगढ़ या इलाहाबाद में होता है, जहां पर मैरिज कराने के बाद से हाई कोर्ट से प्रोटेक्शन ऑर्डर दिलाया जाता है। और उसमें क्या होता है कि हाई कोर्ट ये कहती है कि अगर ये मैरिज सही है तो इस कपल को प्रोटेक्शन दिया जाना चाहिए, वो एसपी के पास में एक लेटर चला जाता है। लेकिन आपकी शादी रजिस्टर्ड नहीं हुई, उस मैरिज प्रोटेक्शन ऑर्डर जो कि हाई कोर्ट से आया हुआ है उस ऑर्डर को आप ऑनलाइन भी चेक कर पाएंगे, लेकिन वो मैरिज सर्टिफिकेट नहीं है जो गवर्नमेंट की तरफ से मिला हुआ। वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि हाई कोर्ट ने एक कपल को जो बालिग है वो कोर्ट गए हैं, क्लेम कर रहे हैं कि हमने शादी कर लिया, उसके आधार पे आपको मैं आपको एक प्रोटेक्शन ऑर्डर मिल गया है। उसके बेसिस पे आप कहीं पे एम्बेसी में या किसी भी जगह पे अगर कोई बेनिफिट लेना चाहेंगे तो as a marriage registration certificate वो वर्क नहीं करेगा। तो उम्मीद है इन चार पॉइंट्स आपको समझ में आ गया होगा। अगर जिस किसी को भी प्रॉपर और लीगल तरीके से मैरिज करना है तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पे कॉल कर लीजिए, हमारी वेबसाइट lead india dot law पर विजिट कर लीजिए या हमारे email ID care at the rate lead india dot law पर ईमेल भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं बताऊं कि हमारे देश में ऐसी सुविधाएं हैं कि आप एक ही दिन में शादी भी कर सकते हैं, एक ही दिन में आप शादी का रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। दोनों सर्टिफिकेट आपको सेम डे में मिल जाएंगे। कोर्ट के सर्टिफिकेट को आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। बस ज़रूरी है कि इसके बारे में आप डिटेल में जानकारी हासिल करें और उसके लिए सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक आप हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर लें। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। Thank you so much for watching this video. Thank you.